मेरी आँखों में नमबर बहुत ज्यादा 3.5 हो गया है इसलिए मुझे ड्राइविंग में या कोई अधर एक्टिविटीज में परिशानी हो रही है इसके लिए कोई उप सुझाव दीजिए मुझे बहुत ज्यादा दुख महसूस होता है जब आइरवेद के पास लोग तब आते हैं जब बहुत सीरियस कंडिशन हो जाती है अगर किसी विक्ति को आँखों को हेल्दी बनाए रखने के लिए जिसकी आँखे अल्डेडी है जब उनको टिप्स देते हैं तो लोग फॉल फिर भी आँखों के अंदर जो प्रॉब्लम बढ़ती जा रही है इसको एट लिस्ट रोकने के लिए कुछ मैं मैडिसिन आपको बता रही हूँ पहली चीज तो आपको एक्सरसाइज करनी है आखों की आखों की एक्सरसाइज मैंने अपने पुराने वीडियो जने बताई ह प्लीज लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दी गई है इसको देख लीजेगा थोड़े से कम शब्नों के साथ मैं आपको यहाँ पर बता देती हूँ आखों की एक्सरसाइज करनी है अपने एक उंगली पर आँखों को फोकस करिए कोई भी एक उंगली आप उसमें ले लीजे आँखों को फोकस करना इस तरीके से दूर लेके जाना है फिर ऐसे पास लेके जाना है फिर ऐसे लेके जाना है बिना गर्दन को हिलाए फिर ऐसे फिर ऐसे फिर ऐसे इस तरीके से एक बार में आप आठ बार करेंगे और जितना धीरे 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 करेंगे उतना जाद आपको फैदा होगा एक तो यह exercise करनी है दूसरी आखों की puffing exercise करनी है पफिंग exercise दोनों हथेली लीजिए ये जो निर्मल वावा करते हैं उस तरीके से दोनों ऐसी हथेली लीजिए इसको एक दूसरे के साथ ऐसे रख देना है ठीक है और इसे अपने आँखों के उपर रखना है दिन में कम से कम दस बार इस तरीके से अपनी आँखों को रिलाक्स करिए घीक है यह दो चीज़ें दो exercise जो आपको करनी है आंखों करने के लिए बहुत-बहुत-बहुत-बहुत ज़ादा अच्छा है ट्रिफला को नेत्र लोगों के लिए बहुत-बहुत-बहुत जादा अच्छा बोला गया है त्रिफला के साथ मैं एक दूसरी medicine है सब्ता इसके लिए बोला गया है कि सप्ताम्रत लोह का सेवन करने से किसी जगती के आंखें गरुण जैसी हो जाती है गरुण समझते हैं एक चील जैसा पक्षी जो ऊपर से देखता है तो भी उसको नेचे के चूहे वगरा सब दिख जाते हैं मतलब टांखों में इतनी शाफ नैस आ जाती है तो ये तो वैसे अतिश्योक्ती है इतना जादा तो नहीं हो पाएगा लेकिन आपके एटलेस टांखों में पावर आएगी नमबर आपका धीरे-धीरे कम होगा तो आप क्या करिए पचास ग्राम की मातरा में आप त्रिफला चूड़न लीजे त्रिफला चूड़न हो सके तो जो मार्केट में त्रिफला आते हैं उसका सेवन करिए खुद घर पे मत बनवाईए उसके पीछे रीजन क्या है मैं कभी फ्यूचर में आपको बताऊंगी ज जो भी आपको लेना हो आप ले लीजे 100 ग्राम में 10 ग्राम की मातरा में सब्ताम्रत लोह 10 ग्राम की मातरा में आपको मिला देना है अब सब्ताम्रत लोह 10 ग्राम की मातरा में टबलेट फॉर्म में भी आता है कई बार अलग कुछ कंपनी का कुछ कंपनी का सब्ताम्रत लोह तो आप हमेशा क्या करिए उसमें जिखया रहता है कि कितने ग्राम है दो उस शाषे दीजोगा पांच गराम की मातरा में भांट प्लता में लोह ले लेना है अचछे जचे दौनों का को mix कर दीजिए, पूरा 110 ग्राम का आपका composition बन गया, इसको आपको 1-1 चम्मच की मातरा में दिन में तीन बार लेना पड़ेगा, एक एक चम्मच की मातरा में दिन में तीन बार आपको ये powder का फॉर्पवापोर्डर जो कॉंपोजुश्न बना самой엔 गुणगुने पानी के साथ लिजेगा एक चमस्च की मात्रा में दिन भर गुणगुने पानी के साथ मैं आपको लेना है आखो के एक्सेसाइस करनी है और इस मैडिसम का प्रयोग करना है ठीक है इसके साथ आँखों का नमबर और जादा ना बढ़े इसके लिए हफते में कम से कम दो बार मतलब कि हर तीन दन छोड़ कर आँखों के अंदर रात को सोने से पहले शहद लगाया करिए आँखों के अंदर सोने से पहले शहद लगाना है बिल्कुल आप तो नानी यादा जाएगी जैसी आँख में आप लगाओगे लेकिन वह बहुत जादा जरूरी है उससे आँखों का बहुत आपको आशु निकलेंगे बहुत आशु निकलेंगे पूरे आशु निकलना चालो जाते हैं लेकिन 10-15 सिर्ट के बाद बिल्कुल आखे ठंडी पढ़ जाएगी आखों के अंदर जितना infection है जितना जो कुछ भी भरा हुआ है आखों के अंदर वह खतम हो जाएगा और आपकी आखें बिल्कुल ठंडी पढ़ जाएगी बहुत बहुत जादा करता है इसके बीछे लॉजिक क्या है आरवेदिक में आपको बता देती हूँ आरवेद में आचाल शुषूत में एक रिफ्रेंस दे रखा है कि आखों के अंदर जितनी बीमारिया होती है चाहे वो आखों का नंबर बढ़ना हो या फिर कंजेक्टिवाइडिस टाइप के रोग होना हो मतलब आखों के अंदर जितनी बीमारिया होती है वो हमेशा आखों में होने वाले ब्लड सर्कुलेशन के अवरोध के कारण होती है यह आचाल शुष्टत का रिफ्टन्स है उन्होंने एक श्लोक लिखा है सिरा अनुसारी भी दोशे मतलब जब दोश इवात पित्त का फादी जो दोश होते हैं वो सिराओं में सिर्थ हो जाते हैं जिराओं मतलब ब्लड सर्कुलेशन ब्लड सर्कुलेशन में कहीं भी किसी भी प्रिकार का अवरोध उत्पन्न करते हैं तब ही आपको आँखों के रोग होते हैं तो यहाँ पर जब आप शहर लगाओगे तो आपको बहुत जादा सिक्रिशन होगा जैसे ही आपको सिक्रिशन होगा बहुत आसू निकलेंगे आँख से उसके बाद आपके आँखों के अंदर जो प्रेशर है वो प्रेशर कम हो जाएगा जो ब्लड सर्कुलेशन में अवर आपको कम होगा और आपको अच्छा ब्लड की सप्लाइए होगी तो आँखों की रोशनी आपकी बढ़ेगी नमबर जो आपके बढढ़ गाए है वो धीरे कम होगे याद रखिए इसमें बहुत टाइम लगेगा मतलब आपका नमबर जो इतना ज़ादा बढ़ा है इक दिर मत बढ़ानी होगा तो प्लीज ये उम्मीद मत रखिएगा कि 7 दिन 15 दिन में आपकी आखे वापिस तरी हो जाएगे कम से कम 6 महीने के लिए आप इस तरीके से मैडिसन का प्रियोग करिए healthy lifestyle लीजिए healthy lifestyle यह है exercise करना आखों की पूरी बॉडी की exercise करना और healthy diet लेना इन चीजों का अगर आप ध्यान रखेंगे तो definitely आपको फायदा होगा ठीके पुराने वीडियो जरूर देख लीजिएगा उससे आपको थोड़े बहुत जो डू डू डॉन्स होते हैं और exercise हैं और टिप्स हैं वो सब आपको पता चल जा कर दो